जी हाँ, गुड इवनिंग एवरीवन। आज मैं t.k sinha आप लोगों के पास दूसरा वीडियो कमज़ोर बच्चों के लिए, कमज़ोर बच्चों मतलब, अ, जो चाहते हैं कि उनका maths अच्छा हो लेकिन उनका maths बहुत अच्छा नहीं है, उनको डर बैठ जाता है और वो क्लास में चुपचाप बैठे रहते हैं, उनसे नहीं हो पा रहा है, तो वैसे बच्चों के लिए मैं एकदम जीरो level से टॉप level तक maths लेके आया हूँ और अब maths सबसे बनेगा, ठीक है। और कोई भी competitive exams हो उसमें आपका सिलेक्शन होगा यदि maths आपका बैरियर है, ठीक है। तो आज हम लोग दूसरे क्लास में देखते हैं कि स्क्वायर रूट फाइंड करना है seven plus two root ten. ध्यान देंगे, seven plus two root ten, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि सात प्लस दो रूट दस का वर्गमूल ज्ञात करें। क्या रहेगा? वर्गमूल ज्ञात करें। इंग्लिश में ये रहता find square root of seven plus two root ten. Question ऐसे आता है या इसका जगह जगह एप्लीकेशन होगा, यूजेस होगा। तो हम लोग देखें, अगर ऐसा क्वेश्चन मान लो ये क्वेश्चन है, सेकेंड नंबर में मान लें कि fifteen plus two root fifty six, third question ले लें eleven plus two root twenty four, next ले लें twelve plus two root thirty five, या एक और हम लोग लास्ट ले लें sixteen plus two root thirty nine. ऐसे इनका स्क्वायर रूट पूछता है एग्जाम में, आया हुआ क्वेश्चन है ये एग्जाम का, NTPC का एग्जाम हो या SSC का एग्जाम हो, दोनों जगह ये क्वेश्चन पूछता है। तो कैसे बनाएंगे हम लोग? अगर बहुत लेंदी रास्ते को नहीं देखें तो डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, अगर कोई ऐसे देखें a plus two root b के फॉर्म में है।
नहीं है तो बना लेंगे, वो बाद में हम लोग देखेंगे कि बड़े क्वेश्चंस का कैसे होगा, ठीक है। तो अगर आपके मन में ये देखो a plus two root b, ध्यान से इस CONCEPT को देखो तो इसका आंसर होगा answer root x plus root y. Answer क्या होगा? Root x plus root y. अभी तक समझ में नहीं आ रहा है कि सर ने लिखा क्या है। तो रूट एक्स प्लस वाई जहां वेयर ए बराबर होता है एक्स प्लस वाई दोनों का सम और बी बराबर होता है दोनों का गुणनफल। यानी ये दो टर्म, इसको जब हम ब्रेक करेंगे ना तो दो टर्म में कि जोड़ने पर देख रहे हो एक्स और वाई जोड़ने पर ए आ जाए और गुना करने पे बी आ जाए। तो मन में आपको समझ में आ रहा होगा कि इस क्वेश्चन में क्या करना है। जोड़ने पे सात और गुना करने पे दस। हम लोग वो लेंदी रास्ता ए प्लस बी के होल स्क्वायर वाले पे नहीं जाएंगे, डायरेक्ट सोचेंगे कि क्या करें। तो देखो ये दो नंबर लो कि जोड़ने पे सात आ जाए तो चार तीन, लेकिन चार तीन बारह होता है, छः एक, लेकिन छः एक आई छः होता है, गुना करने पे दस आना चाहिए, तो पाँच दो, पाँच दो सात और पाँच दो ना दस। तो ऐसे हम लोग लिख सकते हैं root five plus root two direct. और वेयर ऐसे भी लिख दो x greater than y, x जो है वो ग्रेटर देन वाई है। तो फिर से देखें, दो संख्या जोड़ने पे, ऐड करने पे सेवन, मल्टीप्लाई करने पे टेन, पाँच और दो सात और पाँच दूना दस। अब हम लोग देखें इसका पहला क्वेश्चन तो हो गया सेकंड। सब लोग मन में बनाते रहो, जवाब देने की कोशिश करो। जोड़ने पे पंद्रह और गुना करने पे छप्पन, तो आठ सात पंद्रह, आठ सत्ते छप्पन, तो क्या हो जाएगा root eight plus root seven. हम लोग डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं। अगला देखो, जोड़ने पर ग्यारह, गुना करने पे चौबीस, तो दो नंबर लो, जोड़ने पे ग्यारह और गुना करने पे चौबीस, हम्म, आठ तीन, छः पाँच अगर लेते तो छः पच्चीस ये तीस होता, आठ पाँच नहीं, आ, आठ तीन ग्यारह और आठ तिया चौबीस, तो ऐसे ले ले root eight plus root three, आठ तीन ग्यारह, आठ तिया चौबीस। आज जो बड़ा वाला है वो एक्स, जो छोटा वाला है वो वाई। अब यहाँ देखिए बारह है plus two root thirty five है, यानी अब आगे से क्वेश्चन अगर आपको दिया जाए तो देखने के साथ आप आंसर बोल सकते हो, ठीक है। तो हम लोग क्लास के साथ साथ प्रैक्टिस भी करते रहेंगे कि अब वो टाइप आपके लिए इजी हो जाए। तो देखें यहाँ क्या होगा, सात पाँच बारह, सात पचे पैंतीस, तो root seven plus root five. देखो सात पाँच बारह और सात पचे पैंतीस। अगला क्या देखें, दो संख्या जोड़ने पे सोलह और गुना करने पे उनचालीस, ऐड करने पे सिक्सटीन, मल्टीप्लाई करने पे थर्टी नाइन, तेरह और तीन, तो ये थर्टीन और ये थ्री। तो हम लोग ये डायरेक्ट देखो तो तेरह तीन सोलह, तेरह तीन उनचालीस, ऐसे हम लोग इसको कर सकते हैं। फिर हम लोग देखते हैं और भी कुछ क्वेश्चंस, और कोशिश करना इस बार मैं क्वेश्चन लिखूं और आप आंसर दो, ठीक है। तो देखें question number six, seven plus two root six, seven, thirteen plus two root forty, thirteen plus two root forty two, seventeen plus two root sixty, twenty plus two root ninety one. मान लो ये सारे क्वेश्चंस को हम लोग को सॉल्व करना है, कैसे सॉल्व करेंगे? तो फिर वही बात जो मैंने बताया कि ऐड करने पर क्या होना चाहिए, सात और गुना करने पे छः, तो दो नंबर जोड़ने पे सात, छः और एक सात और सिक्स वन जा सिक्स, छः का ही छः, तो इसको लिख सकते हो root six plus root one, root one मतलब वन, अभी फॉर्म में लिखा root six plus root one, आगे आठ पाँच तेरह और आठ पचे चालीस, जोड़ने पर तेरह, गुना करने पर तो देखने के साथ answer root eight plus root five. यहाँ बताइए, देखने के साथ बताना है root seven plus root six, सात छः तेरह और सात छक बयालीस। अब बताइए इसमें क्या होगा, ये सत्रह है, ये साठ है, तो बारह पचे साठ और बारह और पाँच सत्रह, तो ट्वेल्व और फाइव। यहाँ बताओ तेरह सात बीस और तेरह सते इक्यानवे, तो root thirteen plus root seven. तो ये आ, हो गया कि अगर ऐसा कोई भी क्वेश्चन रहेगा और बीच में प्लस यानी a plus two root B के फॉर्म में अगर क्वेश्चन है तो हम लोग जान गए कि इसका आंसर क्या होगा, रूट एक्स होगा प्लस रूट वाई होगा। ऐड करने पर ए, ऐड करने पर ए और गुना करने पे बी, और इसका स्क्वायर रूट था। क्लियर? कोई डाउट्स? तो हम लोग देखते हैं आगे। अगर डाउट्स कभी हो तो कमेंट में लिखना कि सर इसमें डाउट्स है, जिससे कि मैं अगली बार आपको अगले वीडियो में उसको सॉल्व कर पाऊँ। चलिए अगला देखते हैं। अगर यही चीज़ माइनस में रहता, मान लो ये first sixteen minus two root thirty nine या second fifteen minus two root forty four, twenty two minus two root eighty five.
fifteen minus two root fifty six, thirteen minus two root forty two. यानी क्वेश्चन वैसा ही है, केवल बीच में माइनस है। तो हम लोग ये देखें, जब क्वेश्चन वैसा ही है और बीच में माइनस है तो हमारा भी आंसर या सॉल्व करने का तरीका वैसा ही होगा और बीच में माइनस होगा। यानी a minus two root b है तो आंसर क्या होगा, root x answer root x minus root y, जहां a बराबर क्या होगा, x प्लस वाई और b बराबर क्या होगा, x इंटू वाई। और ये देख रहे हो ये माइनस है तो माइनस, पहले देखा प्लस है तो प्लस, या यहाँ पर हम लोग दोनों अगर एक साथ लिख दें, प्लस है तो प्लस और माइनस है तो minus, and x is greater than y. तो देखने के साथ सारे क्वेश्चन का जवाब आप दे सकते हो। जैसे सोलह है, छत्तीस है, दो संख्या जोड़ने पे सोलह और गुना करने पे छत्तीस, क्या होगा? कुछ आ रहा है समझ में? बारह तीन ले तो बारह तीन छत्तीस, लेकिन बारह तीन सोलह नहीं होगा, तो इसके लिए इसको क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो रहा। आठ आठ सोलह, आठ का तो होगा नहीं, चौदह दो सोलह, चौदह दूना अट्ठाईस, पंद्रह एक सोलह, पंद्रह एक आई पंद्रह, तो तेरह तीन सोलह, तेरह तिया उनचालीस, यानी ये अगर पंद्रह रहता तो क्वेश्चन सही हो जाता। तो पहले क्वेश्चन ठीक कर लिया क्या कि ये पंद्रह है। अब बताओ क्या होगा, तो root twelve minus root three, बारह तीन पंद्रह और बारह तिया छत्तीस। एकदम आप सही कर लिया करना कि जोड़ने पर ये आए और गुना करने पर ये आए। अब यहाँ बताओ, जोड़ने पे पंद्रह गुना करने पे चौवालीस, क्या होगा? मन में सोचो, आठ सात पंद्रह, आठ सत्ते छप्पन नहीं होगा, ग्यारह चार पंद्रह, ग्यारह चौक चौवालीस, जी हाँ, root eleven minus root four, ग्यारह चार पंद्रह, ग्यारह चौक चौवालीस, ये रूट फोर बाहर निकल जाएगा तो दो हो जाएगा, यानी आप इसको चाहो तो रूट एलेवन माइनस दो भी लिख सकते हो। क्लियर? आगे दो नंबर, जोड़ने पे बाईस, ये जोड़ने पे माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ता, जोड़ने पर ही होगा। तो सत्रह और पाँच बाईस, रूट सत्रह और माइनस रूट पाँच, ये क्या होगा, आठ सात पंद्रह, आठ सत्ते छप्पन, तो रूट आठ माइनस रूट सात, ये क्या होगा, सात छः तेरह, सात छः बयालीस, root seven minus root six. तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन होगा हम लोग निकाल सकते हैं। अब हम लोग ये देखने जा रहे हैं कि इसका यूज भी क्या क्वेश्चंस में होता है और कैसे होता है। तो देखें इनका यूज, क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, x बराबर thirteen plus two root forty two, then find.
Number one root x, number two one by root x, number three root x plus one by root x, number four root x minus one by root x. इसमें से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है और आप उस ढंग से इसको सॉल्व करेंगे। कैसे, तो देखिए सबसे पहले ये क्या था, thirteen plus two root forty two. अगर हम लोग को रूट एक्स निकालना होगा तो क्या करेंगे, under root thirteen plus two root forty two लिखेंगे, लिखेंगे या नहीं? क्लियर है? तो दो नंबर जोड़ने पे थर्टीन और गुना करने पे फोर्टी टू, तो क्या होगा, ये seven plus six, seven plus six. अब ये इसका हो गया। अब देखें इसका कि वन बाई रूट एक्स, तो वन बाई रूट एक्स की जगह आप one by root seven plus root six लिखेंगे। पिछले क्लास में मैंने बताया था अगर ये प्लस है तो आंसर माइनस में होगा, ये माइनस है तो आंसर प्लस में होगा। जैसे ये नीचे root seven plus root six था तो हमारा आंसर होगा root seven minus root six. और नीचे क्या बताया था, दोनों का अंतर सात में से छः घटा दो, यानी फाइनली आंसर क्या होगा, ये root seven minus root six. यानी अगर नीचे प्लस में है तो आंसर माइनस में, और अगर नीचे माइनस में है तो ये प्लस में होगा। क्लियर? अब देखें ये root x plus one by root x, अगर हम लोग वैल्यू रख के सॉल्व करते तो टाइम लगता, गलत होने का चांस रहता। हम लोग देखिए रूट एक्स का मान रख देते हैं, रूट एक्स का मान root seven plus root six और वन बाई रूट एक्स का मान रख देते हैं root seven minus root six. अब बताइए क्या लग रहा है कि कुछ कैंसिल होगा, कौन कौन कैंसिल होगा, ये और ये प्लस माइनस, यानी आंसर क्या हो गया टू रूट सेवन। आंसर क्या हो गया टू रूट सेवन। अगला देखो, यानी फिर से देखो, रूट एक्स का वैल्यू ये था, वन बाई रूट एक्स का वैल्यू ये था, जो कैंसिल हो गया कैंसिल कर दिए, कैलकुलेशन आसान हो गया। यहाँ देखें इतना बड़ा क्वेश्चन अगर आता तो हम लोग छोड़ देते, लेकिन अब सीधा सात छः तेरह, सात छः बयालीस, यानी root seven plus root six तो इसका होगा, ये प्लस वाला है तो प्लस होगा, आ उल्टा हमेशा माइनस होगा, तो minus root seven minus root six. Clear? अब बताओ ये root seven plus root six लिख सकते हैं कि नहीं, और ये minus root seven minus minus plus root six. अच्छे से देखेंगे। अब यहाँ देखिए ये प्लस और ये माइनस कैंसिल हो गया, तो आंसर क्या हो गया टू रूट सिक्स।
फिर से एक बार देख ले, x का मान ये दिया हुआ था, क्या पूछ रहा था, रूट एक्स बताइए। तो जब x मालूम है तो रूट एक्स, अभी इससे जस्ट पहले हम लोगों ने ये पढ़ाई की है कि इसको रूट एक्स यानी दो संख्या जोड़ने पर तेरह और गुना करने पर बयालीस, रूट सात प्लस रूट छः होगा। अगला वन बाई रूट एक्स, तो one by root seven plus root six, हम लोग ये भी पढ़ चुके हैं पहले वीडियो में कि अगर ये प्लस में नीचे है तो ये माइनस में होगा और नीचे डिफरेंस हो जाएगा, यानी root seven minus root six. अब अगर दोनों का सम पूछ रहा है तो root seven plus root six और root seven minus root six जो कैंसिल हो गया कैंसिल कर दिए, ऐसे ही इसका जो कैंसिल हो गया कैंसिल कर दिए। एक क्वेश्चन और देते हैं आपको, आपको सॉल्व करने के लिए, जल्दी से सॉल्व करेंगे। X बराबर five plus two root six, find number one root x, number two one by root x, number three कोई एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछेगा root x plus one by root x और number four root x minus one by root x. इन चारों में से कोई एक आपके एग्जाम्स में पूछ सकता है और नहीं तो यूज हो सकता है। अब बताओ x का मान इतना है तो हम लोग क्या करें, वन रूट एक्स का मान निकालें। रूट एक्स क्या होगा, under root five plus two root six. Clear है? यानी दो संख्या जोड़ने पे क्या आना चाहिए, पाँच, और गुना करने पे छः। तो हम लोग चाहते तो direct answer root three plus root two लिखते हैं, और जैसे ही ये आंसर है तो इसका आंसर उल्टा होगा root three minus root two होगा। अब यहाँ पे वैल्यू रखना है, अगर जोड़ना है ये आप सीधा भी देख सकते हो, या ऐसे लिख लेते हैं root three plus root two plus root three minus root two, यानी ये माइनस प्लस कैंसिल, आंसर क्या हो गया टू रूट थ्री। इसमें क्या करते रूट एक्स, तो root three plus root two तो होगा ही, यहाँ तक तो प्रॉब्लम नहीं है, minus root three minus root two, ठीक है। तो ये root three plus root two, ये माइनस रूट थ्री रह जाएगा और minus minus plus root two होगा और ये कैंसिल हो जाएगा और आंसर हो जाएगा टू रूट टू। जी हाँ, तो क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। इसको अगर दिक्कत हो दो तीन बार आप देखेंगे और हमेशा ये सोच के अब मेरा क्लास करेंगे कि अब सभी का मैथ सुधरेगा। मैं टॉपर्स की बात नहीं कर रहा, बार बार कर रहा हूँ, टॉपर्स तो वो है जो घर पे खुद से भी पढ़ लेते हैं तो उनका रिजल्ट हो जाता है। रिजल्ट उनका मैं कराऊंगा जो बहुत कमज़ोर है, जिनको मैथ से डर लगता है, उनके साथ मैं हूँ, क्योंकि t.k sinha sir is back. Thank you.